नमर्शकार्वे उप्रिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है सरकार ने पीम किसान सम्माननी थी योजना, पीम जंधन योजना, एलपी जी सबसीडी जैसे लगभग सभी कल्यानकारी योजनाव का लाब लेने के लिए इस एक दस्तावेज को अनिवारे कर दिया है साथी या दस्तावेज इस बात का प्रमाण है कि आप भारत के नागरिक है, ऐसे में घर में बच्चे हो चाहे बुढ़े हर किसी का आधारकार्ट अनिवारे किया गया है हाला कि इन सब के बीच आपके बच्चों के आधारकार्ट पर इनाक्टिव होने का खत्रा मनराने लगा है जैसा कि आप सब को पता है कि वर्तमान समय में एक दिन के बच्चों का भी आधारकार्ट बनवाने का प्लावधान है ऐसे में लोग अब अपने नवजात बच्चों का भी आधार कार्ट बनवा रहे हैं लेकिन अब सवाल ये है कि जब हमने अपने बच्चों का आधार कार्ट बनवा ही लिया है तो फिर यह इनाक्टिव किस केस में होगा तो हम आपको बता दे कि आधार कार्ट इनाक्टिव होने के पीछे का एहमकारन क्या है केंदर सरकार की तरफ से आधार कार्ट जारी करने के साथ ही ये भी नियम लागू किया गया है कि भले ही माता पिता ने अपने बच्चों का आधार कार्ड पैदा होने के साथ ही बनवा लिया हो लेकिन 5 साल होने के बाद उसके बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन की आवश्रक्ता होती है अगर आपने ये नहीं करवाया है तो आपके बच्चे का बाल आधार काड इनाक्टिव हो जाता है ये तो हो गई इनाक्टिव होने की बाद अब आईए आपको बताते हैं कि 5 साल होने के बाद आप अपने बच्चों का आधार काड वेरिफाई कैसे करवा सकते हैं इसके लिए अभिभावक निकर्तम आधारकार्ट के इंद्र जाकर बायोमेट्रिक कराने के लिए आप सीधा UIDAI के appointments.uidai.gov.in के लिंक पर क्लिक कर सकते हैं और बच्चों की बायोमेट्रिक को अपडेट करा सकते हैं जिससे आपके बच्चों स्कूल के अड्मिशन में कोई द बच्चा 15 साल की उम्रसीमा को पार करता है वैसे ही आपको एक बार फिर से अपने बच्चे के आधारकार्ट का बायोमेट्रिक अपडेट करवाना पड़ता है अब आईए आपको बताते हैं कि आप बाल आधारकार्ट के लिए apply कैसे कर सकते हैं इसके लिए आपको बस आपने एक और पेज खुल जाएगा जहां पर आप अपने बच्चे का नाम माता पता का नाम समेथ कई जरूरी जानकारी भर सकते हैं इसी स्टेप में आपको पता लोकालिटी जुला शहर राज्य आधी की जानकारी भी भरनी होगी जो इसके बाद आप appointment बटन पर क्लिक कर और आधारकार रेजिस्ट्रेशन के लिए शेड्यूल को चुने इसमें आप अपने घर के सबसे नजदी की इन्रॉल्मेंट सेंटर को चुन सकते हैं जिसके बाद बायमेट्रिक जानकारी को लेकर बच्चों को आधारकार से लिंक किया जाएगा सारी प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही आवेद को acknowledgement नंबर दिया जाता है जिसकी बदद से आप application के status को जान सकते हैं सार्च दिनों के बाद आपके registered mobile नंबर पर एक SMS आएगा enrollment process के 90 दिनों के अंदर आपको बाल आधार कार्ट भेजिया जाएगा इन सब को लेकर हाली में UIDAI ने भी बच्चों के सम्मध में माता पिता की महत्वपूर्ण जम्मधारी को लेकर एक tweet किया था जिसमें UIDAI ने साफ किया था कि बाल आधार का उपियो केवल 5 साल की आय तक किया जा सकता है 5 साल के बाद biometric verification नहीं कराने पर बाल आधार inactive या बंध हो जाता है इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक एलिए धन्यवाद